Hello friends, welcome to my kitchen. तो आज हम बनाने जा रहे हैं bharwa bhindi. ये भिंडी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही अच्छी बनेगी। और इसे बनाना तो बहुत ही आसान है, बहुत ही झटपट से बनकर रेडी हो जाती है। तो आइए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्या क्या लेना हो लेना होगा वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने ये मूंगफली लिया हुआ है, कच्ची मूंगफली है ये आधी कटोरी। और यहाँ पर हमने ढाई सौ ग्राम भिंडी लिया हुआ है। भिंडी ये मीडियम साइज़ की है, ना ही ज़्यादा बड़ी है ना ही ज़्यादा छोटी। इसे हमने अच्छे से धुलकर सुखा लिया है इसका पानी। इसके बाद हम इसे ड्राई रोस्ट करेंगे मूंगफली को। तो हमने एक पैन रख दिया है गर्म होने के लिए। पैन के गर्म होते ही इसमें हमने मूंगफली डाल दिया है। अब हम मूंगफली को ऐसे चलाते हुए भून लेंगे। मूंगफली को हमेशा लो से मीडियम फ्लेम पर ही भूनें, हाई फ्लेम पर इसे बिल्कुल ना भूनें, नहीं तो ये जल जाती है। तो हमने इसे इस तरह से चलाते हुए दो से तीन मिनट तक भूनना है। ये दो से तीन मिनट में ही भूनकर रेडी हो जाती है। अब हम इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे। तो यहाँ पर ये मूंगफली हल्का सा ठंडी हो गई है। अब हमें इस तरीके से ऐसे मसल देंगे तो इसका छिलका निकल जाएगा। तो इस तरह से छिलका निकाल कर अलग कर देना है। तो हमने यहाँ पर इसका छिलका निकाल लिया है। अब हम लेंगे एक मिक्सी का जार, इसमें हम मूंगफली डाल देंगे इस तरह से। इसके बाद हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच। इसके बाद हमें धनिया पाउडर डाल देना है एक चम्मच। इसके बाद हम डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर आधा चम्मच। इसके बाद हमने यहाँ पर अमचूर का पाउडर लिया हुआ है एक चम्मच। इसके बाद स्वादानुसार नमक डाल देना है। अब हम इसमें पाँच से सात कली लहसुन का ऐसे छील कर इसमें डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो अब हम इसका ढक्कन लगाकर इसका दरदरा पेस्ट बनाएंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है और इसका दरदरा पेस्ट बनाकर रेडी करना है। तो ये देखिए बहुत ही आसान तरीके से ये पेस्ट बन जाता है। इसे दरदरा ही ये पीसना है इस तरह से। तो अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे मसाले को। इस तरह से हमने सारे मसाले को एक बर्तन में निकाल लेना है।
तो हमने यहाँ पर मसाले को एक बर्तन में निकाल लिया है। ये बहुत ही टेस्टी मसाला, एक बिल्कुल चटपटा मसाला बन के रेडी हो जाता है। तो अब हम भिंडी लेंगे, इसका ये पीछे का पार्ट और आगे का थोड़ा थोड़ा कट करके निकाल देंगे और बीच से ऐसे चीरा लगा लेंगे इस तरह से। ये देखिए बहुत आसान तरीके से हो जाता है ये। आप चाहें तो इसका बीज निकाल सकते हैं, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप निकाल सकते हैं। मैं इसे ऐसे ही बना रही हूँ। तो इस तरीके से आपको आगे पीछे का पार्ट कट करके इसे बीच में ऐसे चीरा लगा लेना है। ये देखिए बहुत आसान तरीके से ये हो जाता है। तो हमने यहाँ पर सारी भिंडी को आगे पीछे से कट करके बीच में चीरा लगा लिया है। अब हम इस मसाले को इसमें ऐसे भर देंगे इस तरह से। ये मसाला बहुत ही चटपटा बना हुआ है, इसी से ये भिंडी बिल्कुल चटपटी, तीखी और टेस्टी बनेगी। ये देखिए इस तरह से मसाले को भिंडी के अंदर अच्छे से भर देना है। मैं एक भिंडी और भर कर दिखा रही हूँ। इसी तरह से चम्मच से थोड़ा से दबा कर इसे भर देना है अच्छी तरह से। ये देखिए बहुत ही आसान तरीके से ये भर जाता है। तो यहाँ पर हमने सारी भिंडी को अच्छे से भर लिया है मसाले को। तो अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने गैस जलाकर एक बर्तन रख दिया है। बर्तन जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसमें तेल डाल देंगे। तो इस तरीके से हमने तेल डाल दिया है। अब इसमें हम तेल जैसे ही गर्म हो जाता है इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। इस तरह से आप चाहें तो थोड़े से हींग भी डाल सकते हैं। अब हम जीरा के तड़क जाने पर एक एक भिंडी करके इसमें सारी भिंडी को डाल देंगे इस तरह से। तो हमने यहाँ पर सारी भिंडी को डाल दिया है एक साथ। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर ढककर दो मिनट तक रहने देंगे। डेढ़ से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर इसे छोड़ देना है ढक्कन लगाकर। तो यहाँ पर हमने इसका ढक्कन लगा दिया है। अब हम इसे डेढ़ से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर ढका रहने देंगे। तो ये देखिए डेढ़ मिनट बाद हमने इसका ढक्कन हटा दिया है। एक तरफ से भिंडी अच्छे से सिक गई है तो हम इसे दूसरी तरफ पलट देंगे इस तरह से। दूसरी साइड अच्छे से पक जाए।
तो हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ये देखिए, इस तरह से हमने दूसरे साइड भी इसे पलट दिया है। आप चाहें तो इसे ढक दें या फिर चाहें तो ऐसे खुला ही इसे दो मिनट और इसे पका लें। तो यहाँ पर हमने इसका ढक्कन लगा दिया है। ढक्कन लगाने से इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाता है। अगर आपको ऐसा ही कलर रखना है तो आप इसे ढक्कन ना लगाएँ। ये देखिए, बहुत ही आसान तरीके से ये बन जाती है। तो अब इसे हम खुला ही दो मिनट इस तरह से इसे पका लेंगे। ये देखिए, अब हमारी ये भिंडी बनकर रेडी हो गई है। आप इसे रोटी पराठे के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। हमने इसका फ्लेम ऑफ कर दिया है। तो ये हमारी चटपटी सी तीखी भरवा भिंडी बनकर रेडी हो गई है।